हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम है Jasraj और आप देख रहे हैं Jasol Emitra channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे iris के बारे में। तो अभी नवंबर से पेंशन सत्यापन का काम है वो चालू हो जाएगा। तो पेंशन सत्यापन में हमारे कस्टमरों के जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं उसका फिंगर लगाने में बहुत ही दिक्कत आती है। तो आपके पास में एक iris डिवाइस होनी चाहिए। iris डिवाइस से आप बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही फास्ट तरीके से कस्टमर का आई स्कैन करके पेंशन सत्यापन कर सकते हैं। तो iris मैं आपको दिखा देता हूँ, मेरे पास में अभी अवेलेबल है। तो आप देख सकते हैं ये iris डिवाइस है और मैंने यहाँ पर एक डिब्बा लगा के रखा है ताकि आँख है वो सही से स्कैन हो जाती है। तो इस iris डिवाइस का लिंक है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से क्लिक करके अमेज़ोन से परचेज कर सकते हैं। और अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि इस डिवाइस को अपने सिस्टम के अंदर कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे ब्राउज़र की सेटिंग करनी है, कैसे iris की सेटिंग करनी है। उसके बाद में आपके सिस्टम के अंदर iris डिवाइस बिल्कुल वर्क करने लग जाएगी पेंशन सत्यापन के लिए। तो चलिए वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। अगर आपको वीडियो पसंद आ जाता है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में share ज़रूर करें और आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अब हम चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और आपको पूरा लाइव प्रोसेस करके दिखा देते हैं। तो फ्रेंड्स, mantra iris का ड्राइवर डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको आ जाना है मंत्रा टेक डॉट कॉम। ये मंत्रा की ऑफिशियल वेबसाइट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। मंत्रा की ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद में आपको यहाँ पर सपोर्ट पे माउस लाना है और डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो इस प्रकार से आपके सामने जो डिवाइसेस है ये ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आपको अगर आप iris डिवाइस का ड्राइवर है और डाउनलोड कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर iris डिवाइस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आप ऊपर देखोगे तो ड्राइवर लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आरडी सर्विस लिखा हुआ आ रहा है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ड्राइवर पे क्लिक करना है और इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो आप वहाँ पर क्लिक करके इस वेबसाइट पर डायरेक्ट आ सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये ड्राइवर है, ये पचपन एम बी का है और यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर और डाउनलोड करना है जो आरडी सर्विस है और यहाँ पर आपको आरडी सर्विस यहाँ पर दो दिखाई दे रहे हैं, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है विंडोज़ आरडी सर्विस। यहाँ पे एक पॉइंट ज़ीरो पॉइंट पाँच ये वर्जन है और ये दस एम बी का सॉफ्टवेयर है। तो आपको यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पर I M A not robot पे क्लिक करना है, सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करोगे तो आपके सिस्टम के अंदर iris का ड्राइवर और आरडी सर्विस दोनों ही डाउनलोड हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर दोनों ही डाउनलोड करके रखे हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ कि अब आपको ड्राइवर इंस्टॉल कैसे करने हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ड्राइवर है और ये आरडी सर्विस है। तो ड्राइवर पे आपको सबसे पहले राइट क्लिक करना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक कर देना है, उसके बाद में यस कर देना है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस रहता है, यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है।
और फ्रेंड्स, अगर आपको iris डिवाइस परचेज करना हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां पर क्लिक करके अमेजन से परचेज कर सकते हैं। तो इसके बाद में आपको यहाँ पर फिनिश पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं एक iris का बॉक्स ओपन हो गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं iris का बॉक्स है ये ओपन हो गया है, इसके अंदर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। तो आपको अपने सिस्टम के अंदर iris डिवाइस को कनेक्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर iris डिवाइस को कनेक्ट कर लिया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं डिवाइस का नाम या मॉडल नंबर या सीरियल नंबर या वर्जन सब कुछ दिखाई दे जाता है। तो इसका मतलब आपके सिस्टम के अंदर Mantra iris डिवाइस है वो कनेक्ट हो गई है। अब आपको क्या करना है, अब आपको करना है आरडी सर्विस का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल। तो आपको यहाँ पर आरडी सर्विस वाले पर राइट क्लिक करना है, रन एस एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक कर देना है, यस कर देना है। सेम प्रोसेस रहता है, इंस्टॉल पर क्लिक करना है, नेक्स्ट नेक्स्ट कर देना है। तो यहाँ पर मैंने नेक्स्ट कर दिया, इंस्टॉल पर क्लिक कर दिया। ये सिंपल तरीके से आरडी सर्विस है ये इंस्टॉल हो गया। अब यहाँ पर आरडी सर्विस है ये एक्टिवेट होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इस प्रकार से पॉपअप दिखाई देगा और यहाँ पर मैं इसको कर लेता हूँ फिनिश। अब यहाँ पर नीचे है वो पॉपअप दिखाई देगा कि आपकी iris है वो रेडी टू यूज़ हो गई है। तो आपके सिस्टम के अंदर iris डिवाइस है ये बिल्कुल कनेक्ट हो जाएगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सिस्टम के अंदर फर्स्ट टाइम है ये iris डिवाइस कनेक्ट हो रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से पॉपअप आते रहेंगे। रेडी टू यूज़ आता है, इसका मतलब आपके डिवाइस के अंदर, आपके सिस्टम के अंदर डिवाइस बिल्कुल सक्सेसफुली कनेक्ट हो गई है। अब मैं आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करके दिखा देता हूँ, उसके अंदर हमारे को क्या-क्या सेटिंग करनी है पेंशन सत्यापन के लिए। तो मैं यहाँ पर गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है और यहाँ पर आपको आ जाना है थ्री डॉट पे, यहाँ पर आ जाना है हेल्प पे, यहाँ पे आ जाना है अबाउट गूगल क्रोम पे। तो जैसे ही आप यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर आपका गूगल क्रोम ब्राउज़र है ये बिल्कुल अपडेट दिखाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे। उसके बाद में आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल कर लेना है, यहाँ पर करना है सिक्योरिटी पे क्लिक और यहाँ पर नीचे स्क्रॉल कर देना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑलवेज यूज़ सिक्योर कनेक्शन, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपको एक और सेटिंग कर देनी है, जो आपको यहाँ पर लिखना है। यहाँ पर सेटिंग के बाद में जो भी लिखा हुआ है इसको हटा देना है, यहाँ पर लिख देना है फ्लक्स, यहाँ पर एफ एल ए जी एस लिखोगे, उसके बाद में एंटर कर दोगे और यहाँ पर आप लिखोगे इनवैलिड, इनवैलिड लिखोगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अलाउ इनवैलिड सर्टिफिकेट है, यहाँ पर आपका डिसेबल होगा तो आपको यहाँ पर इनेबल पे क्लिक करके गूगल क्रोम ब्राउज़र को रीलॉन्च कर देना है। तो इतना काम आपको कर लेना है। उसके बाद में आपकी S S O I D को लॉगिन कर लेना है और Rajssp को ओपन करना है। उसके बाद में iris को यूज़ करना है। तो मैं यहाँ पर पूरी प्रोसेस लॉगिन करके भी आपको दिखा देता हूँ कि हमारे सिस्टम के अंदर iris काम करती है या नहीं करती है। तो आप देख सकते हैं अभी तक हमारे सिस्टम के अंदर iris डिवाइस का रेडी टू यूज़ नहीं आया है।
तो रेडी टू यूज़ लाने के लिए आप या तो अपने सिस्टम के अंदर आरडी सर्विस को वापस रीस्टार्ट कर सकते हैं या फिर आप अपनी जो यूएसबी प्लग है उसको आप निकाल करके वापस लगा सकते हैं। तो मैंने यूएसबी प्लग को निकाल दिया है, तो आप देख सकते हैं रिमूव लिखा हुआ आ गया है। अब मैं वापस लगा देता हूँ। तो आप यहाँ पर देखोगे कि हमारी डिवाइस अटैच लिखा हुआ आ गया है। अभी यहाँ पर रेडी टू यूज़ आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं framework is ready to use आ चुका है, यानी हमारे सिस्टम के अंदर iris बिल्कुल कनेक्ट हो चुकी है। तो इस प्रकार से आप अपने सिस्टम के अंदर Mantra iris का ड्राइवर और आरडी सर्विस को इंस्टॉल कर सकते हैं। अगले वीडियो के अंदर मैं आपको पेंशन सत्यापन करके दिखा दूंगा।